10th class मैंने आपको question भेजा है ये question के देखो तीन तरह से question आ सकता है ओम का नियम क्या है आप इसकी प्रयोग शाला में कैसे पुष्टी करोगे ओम का नियम लिखो चितर बना कर समझाओ प्रयोग शाला में इसकी व्याख्या करो ओम का नियम बताओ इसे प्रयोग शाला में प्र पर होने हैं तो आपने यह question जरूर याद करना है ठीक है बेटा तो सबसे पहले बताना है हमने ओम का नियम क्या है ओम के नियम के नुसार किसी चालक के सिरों के बीच विववांतर वी और उसमें प्रवाहित हो रही धारा की मात्रा आई का अनुपात जो होता है सदस्थिर रह या वी बता इस इकल टू हमेशा आ रहेगा इसके लिए हमने यह बनाना होता है परिपत बनाना होता है कि ऐसे इस तरीके से हम इसको लगाएंगे यहां पर वोल्ट मिटर लगाया जाता है यहां पर यहां पर अमिटर लगाया जाता है यहां पर सेल लगाया जाया है यहां PQ, वो कौन सा ये वाला PQ की बैटरी हो गई B, यह होगी बैटरी एक धारा नियंतरक है R, RH ठीक है, RH जो होता है ये वाला, ठीक है और कुंजी K लगा दी इसको इस तरह से परिपत सेट कर दिया जिस तरह से बना हुआ है, इसी तरह से आपने लिखना है यहाँ पे B, यहाँ पे K इसी तरह से बनाना है, इसमें चेंज नहीं करना है चालक PQ के सीरों के बीच में वोल्ट मीटर V लगा दिया हमने ये V हो गया, ये विवांतर हमें बताएगा अब क्या करना है, हमने कुंजी में प्लग लगाना और PQ में प्रवाहित हो रही जो धारा है उसका मान हम अमिटर से नोट करेंगे और विवांतर का मान हमने क्या करना है V से नोट कर लेना है विवांतर यहां से नोट करेंगे और धारा का मान हमने यहां से नोट कर लेना है तो अब इस तरीके से क्या हो जाएगा हमें V बटा I का अनुपाद जो हो है वो मिल जाएगा इस तरह से हम एक reading लेंगे उसके बाद में फिर से हमने क्या करना है नियंत्रक की सायता से परिपत में धारा का जो मुल्य है वो बदलेंगे धारा का मुल्य बदलेंगे फिर से हम क्या करेंगे वोल्ट मीटर और मीटर में निया पाठ्या निकाल लेंगे इस तरह से हमने कई सारी reading ले लेनी है उनको V1 बटा I1 कर देना है V2 बटा I2 कर देंगे तो हम देखेंगे कि इनका मान जो होता है वो हमेशा क्या आता है एक स्थिरांक ही आता है तो इसको हम ऐसे लिख देंगे V बटा I is equal to V1 बटा I1 बटा V2 बटा I2 इस इक्वल टू ये क्या आता है स्थिरांक आता है जिसे हम क्या बोलते है आर जो की क्या होता है प्रतिरोध होता है इस तरह से ओम के नियम की पुष्टी होती है क्योंकि ओम का नियम यही बताता है कि चालक के सीरों के बीच में विवांतर वी और उसमें परवाहित हो रही धारा आई कानुपाद क्या होता है हमेशा स्तिर होता है और इस तरह से अगर हम इनके बीच में graph कीचते है तो graph कीचने पर क्या हो जाता है विद्यधारा तथा अभी पानतर के बीच में graph के निये पर हमेशा एक सीधी रेखा आती है जो की ओम के नियम की पुष्ट्टी करती है इस प्रकार से यह हम का नियम सिद्ध होता है पिटा ये question बहुत important है आप लोगों ने करना है और इस paper में भी अच्छे से याद करना है